ये जो चुनाव हो रहा है नरेंद्र मोदी जी इस चुनाव में मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे हैं ये जो उनका 400 सीट का नारा है ये बिना EVM के बिना मैच फिक्सिंग के बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर खरीद कर ये 180 पार नहीं होने जा रहा है कि जिस दिन ये समविदान खतम हो गया उस दिन ये हिंदुस्तान नहीं बचेगा भाई और बहनों इंडिया गटबंदन के कार्य करता हूँ आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार आज कल IPL के मैच चल रहे हैं देखते हो आप लोग मैच फिक्सिंग शब्द सुनाए आपने सुनाए जब बहिमानी से एंपायर पर दबाव डाल कर प्लेयर को खरीद कर कैप्टन को धरा कर मैच जीता जाता है क्रिकेट में उसको मैच फिक्सिंग कहा जाता है हमारे सामने लोग सबाग चुनाओ है अंपायर किस ने चुने नरेंद्र मोदी ने हमारे टीम में से मैच शुरू होने से पहले दो खिलारियों को अरेस करके अंदर कर दिया तो भाईयों और बेहनों ये जो चुनाओ हो रहा है नरेंद्र मोदी जी इस चुनाओ में मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे है ये जो उनका 400 सीट का नारा है ये बिना EVM के बिना मैच फिक्सिंग के बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर खरीद कर ये 180 पार नहीं होने जा रहा है सब मिला कर आप देखिए कॉंग्रेस पार्टी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है हमारे सारे के सारे लोगों को प्रदेशों में भेजना है पोस्टर लगवाने है सारा का सारा जो हमारे रिसोर्सेज है बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए तो ये कैसा चुना हो रहा है नेताओं को धमकाए जाता है पैसे देकर सरकारों को गिराए जाता है नेताओं को जेल में डाला जाता है केजरिवाल जी को सोरें जी को ये पूरी की पूरी मैच फिक्सिंग करने की कोशिश की जा रही है और ये मैच फिक्सिंग सिरफ नरेंद्र मोदी नहीं कर रहे है ये मैच फिक्सिंग नरेंद्र मोदी और हिंदुस्तान के तीन चार सबसे बड़े अरब पती मिलकर कर रहे है ये सच्चा ही है और ये match fixing क्यों हो रही है बाई और बेहनों इसका सिर्फ एक लक्ष है कि हिंदुस्तान का सम्विधान जिसने इस देश के गरीब लोगों को भविश्य दिया सपने देखने का हक दिया उस सम्विधान को हिंदुस्तान के गरीब जनता से के हाथ से छीनने के लिए ये match fixing की जारी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस दिन ये सम्विधान खतम हो गया उस दिन ये हिंदुस्तान नहीं बचेगा इसको पुलीस से दमकी से नहीं चला जा सकता है ये जो सम्विधान है हिंदुस्तान की जनता की अवाज है हिंदुस्तान के दिल की धड़कन है इसको जिस दिन खतम कर दिया गया उस दिन यहाँ पे हिंदुस्तान नहीं बचेगा अलग-अलग स्टेट हो जाएंगे हिंदुस्तान नहीं बचेगा यही इनका लक्ष है यह सोचते हैं कि सम्विधान के बिना दमका कर डरा कर पुलीस, CBI, ED इनकन टैक्स डिपार्टमन के साथ देश चलाया जा सकता है यह सोचते हैं मीडिया के बिना देश चलाया जा सकता है आप मीडिया को खरीच सकते हो आप मीडिया को दबा सकते हो आप मीडिया के रिपोर्टर्स का मुँ बंद कर सकते हो मगर आप हिंदुस्तान की आवाज को नहीं दबा सकते हो इस आवाज को कोई नहीं दबा सकता दुनिया में कोई ताकत नहीं है जो इस अवाज को दबा सकती है भाईों और बेहनों BJP के MP ने कहा कि जैसे ही हम चुनाव जीतेंगे मैच फिक्स करके 400 सीटे जीतेंगे वैसे ही हम समविधान को बदल देंगे समविधान को रद कर देंगे ये ऐसे ही नहीं बोला गया ये टेस्ट करने के लिए आइडिया टेस्ट करने के लिए BJP के MP ने बोला है ये लड़ाई समविधान को बचाने की लड़ाई है जैसे अकिलेश जी ने कहा समविधान चला जाएगा गरीमों के हक चले जाएंगे आरक्षन चला जाएगा और जो आपका धन है गरीबों का धन है किसानों का धन है मज़़ूरों का धन है वो पांच-छे लोगों के हाथ में चला जाएगा नोट बंदी की जी एस्टी लागू किया मुझे बताईए जी एस्टी से नोट बंदी से किस गरीब व्यक्ति को फाइदा हुआ किस छोटे दुकानदार को फाइदा हुआ किस किसान को फाइदा हुआ किस बेरोजगार युवा को फाइदा हुआ किसी को नहीं चालिस साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज है एक परसेंट लोगों के पास हिंद्धूस्तान का पूरा-पूरा धन 22 लोग है जितना धन उतने उनके हाथ में है उतना ही धन 70 करोड़ लोगों के हाथ में है ये सन्विधान को क्यों मिटाना चाहते है क्योंकि आपका धन जो है आपसे चीनना चाहते है मैंने जाती चन्गर्ना की बात की किसानों के MSP की बात की युवाओं को रोजगार देने की बात की यही देश के सामने सबसे बड़े मुद्दे हैं मगर एक बात याद रखिए अगर आप लोगों ने पूरे दम से वोट नहीं दिया तो इनकी match fixing काम्याब हो जाएगी यह भूलिये मत और जिस दिन match fixing काम्याब हो गई उस दिन आपका समविधान, हमारा समविधान खतम हो जाएगा जिस दिन समविधान खतम हो गया उस दिन हिंदुस्तान के दिल पर एक बहुत बड़ी चोट लगेगी तो यह जो चुनाव है यह चुनाव कोई मामुली चुनाव नहीं है हिंदुस्तान को बचाने का समविधान को बचाने का और जो गरीबों का हक है किसानों का हक है पिछडे वर्गों का, दलितों का, आदिवासियों का गरीब जेनरल कास के लोगों का हक है उसको बचाने का हक है उसको बचाने का चुनाव है यह बात आप याद रखिए क्योंकि अगर यह चुनाव जहां मैच फिक्सिंग की जा रही है वो पुरे देश को दिख रहा है बीजेपी के लोग कह रहे है कल मेरे से वियक्ति मिलने आया मुझे कहता है मैं ट्रेन से आया मेरे साथ बीजेपी के कार्यकरता बैठे थे उन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ गड़बड है यह सचाई है एलेक्शन कमिशन के लोगों को नरेंद्र मोदीजी ने बठाया दो नेताओं को दो चीफ मिनिस्टरों को जेल में डाला चुनाओ से कुछी महीने पहले अगर डालना था तो छे महीने बाद डाल देते छे महीने पहले डाल देते तो चुनाओं से दो तीन महीने पहले दो चीफ मिनिस्टर को डालना था आपने हमारे बैंक अकाउंट बन किये कि विपक्ष चुनाओं ना लड़ पाए और इसलिए आपने कॉंग्रेस पार्टी के बैंक अकाउंट रद किये आपने एलेक्शन कमिशन में अपने लोग बठाए आप जुडिशिरी पे दबाव डाल रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि मैच फिक्स हो समधान रद किया जाए और आप सत्ता में रहो मगर भाई और बेनों मैं सच बोलता हूँ और मेरी बात आप अच्छी तरह सुन लो अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओ बीजेपी जीते और उसके बाद सविधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है जो मैंने का याद रखो ये देश नहीं बचेगा ये चुनाओ ये चुनाओ वोट वाला चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाओ है सम्विधान की रख्षा वाला चुनाओ है दन्यवाद जैहिद ये चुनाओ चुनाओ रखो